नमस्कार, आप सभी दर्शकों को कायाकल्प क्लिनिक की ओर से नव वर्ष का बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएँ। मैं डॉक्टर मनोज पांडे कायाकल्प क्लिनिक की ओर से आप सभी को स्वस्थ रहने की कामना करता हूँ। आप लोग दीर्घायु रहें, स्वस्थ रहें और आयुर्वेद को अपनाएँ। आयुर्वेद के फील्ड में हम लोग बहुत दिनों से देख रहे हैं कि कुछ लोग का रुझान बहुत कम है और सबसे बड़ी चीज़ है कि आयुर्वेद तो सेफ चीज़ है। एलोपैथिक में कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है, लेकिन आयुर्वेद में कोई साइड इफ़ेक्ट आपको नहीं हो सकता है। आप लोग आयुर्वेद को अपनाइए और साइड इफ़ेक्ट से न हो ऐसी चीज़ को अपनाना चाहिए। और ये आयुर्वेद जो पद्धति है, ये हमारी बहुत प्राचीन पद्धति है। जब संसार में कोई पद्धति नहीं था, जिस समय ना तो एलोपैथ था ना कोई होम्योपैथ था, उस समय से हमारा आयुर्वेद चलता आ रहा है। और आयुर्वेद में तो इतनी ताकत थी, अब तो कुछ दवा की क्वालिटी चेंज हो गई है, वो क्वालिटी पहले वाली अभी नहीं है, लेकिन जो क्वालिटी थी, आदमी को रात में कोई फीवर आया या किसी तरह की बीमारी हुई तो उसको हम लोग यूज़ कराते थे तो सुबह तक रिलीफ हो जाता था, इतना क्विक काम करता था। और देखते थे पहले जैसे ए, कोई जंग में जा रहे हैं और किसी को तीर लग गया, घाव हो गया, तो कुछ लेप बना करके लगाते थे और लेप इतना कारगर होता था कि लेप लगाने से हम लोग को सुबह मतलब with in twelve hour twenty four hour में रिलीफ हो जाता था, आदमी ठीक होता था। और आज हम लोग आयुर्वेद पद्धति को छोड़ते जा रहे हैं, भूलते जा रहे हैं। और हमारे में इंडिया के अलावे देखिए America में आयुर्वेद ज़्यादा लोग यूज़ करने शुरू कर दिए हैं। हम लोग अभी आयुर्वेद 40 परसेंट यूज़ कर रहे हैं, 30 टू 40 परसेंट हम लोग आयुर्वेद के प्रति इच्छुक हैं और यूज़ कर रहे हैं अपने लाइफ में। लेकिन यही आप दूसरे कंट्री में चले जाइए, चाइना में चले जाइए, America में चले जाइए, हम लोग से ज़्यादा लोग America में और चाइना में आयुर्वेद को यूज़ कर रहे हैं। आपको America में जैसे हमारे यहाँ टी स्टॉल है, हम लोग को चाय मिलता है चाय के दुकान पर, उस तरह वहाँ स्टॉल लगी हुई है, वहाँ दूध में हल्दी मिला करके लोग यूज़ कर रहे हैं, जो कि हम लोग की पद्धति है। और बहुत सारी बीमारी जो सर्दी है, खांसी है, कुछ और भी बीमारी है जिसका लोग आयुर्वेद से ही ट्रीटमेंट लेना चाह रहे हैं America में और चाइना में। और हम लोग हमें हमें तो ख़ास तौर से लगता है कि कुछ ऐसे प्रोडक्ट जो आयुर्वेद हम लोग की चीज़ है उसको America पेटेंट कराने जा रहा है।
और कल होकर के ये स्थिति हो जाएगी कि हमको हल्दी से कोई दवा बनाना है और हल्दी यूज़ करना है किसी दवा में तो हमको America से उसके लिए कॉपीराइट लेना पड़ेगा ताकि हम उस चीज़ को, उस प्रोडक्ट को यूज़ करें। ये स्थिति होने की संभावना है। जबकि सारी आयुर्वेद पद्धति, आयुर्वेद की चीज़ हमारे इंडिया के, हमारे देश की देन है। तो हम लोग इसमें पीछे हैं और हमारे दूसरी कंट्री है इसमें बहुत आगे जा रही है। तो आप लोग इस पर ध्यान दीजिए और आयुर्वेद को यूज़ कीजिए। और इसके साथ साथ फिर से आप सभी को नववर्ष का हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।